हेलो दोस्तों, spindle के चैप्टर में ही आगे बढ़ते हुए आज मैं आपको बताऊँगा कि spindle की जो drawbar होती है वो क्या होती है दोस्तों और उसकी फंक्शनिंग कैसे होती है। तो दोस्तों मेरे पास मोटराइज spindle है जिसके बारे में आपको दिखाने वाला हूँ। अभी मैंने इसकी drawbar को निकाला नहीं है, तो सबसे पहले निकाल लेते हैं इसकी drawbar. Drawbar निकालने के लिए देखिए यहाँ पे चार स्क्रू लूज करने होते हैं जो मैं आपको दिखाऊंगा। आगे से मैं पुश करता हुआ मैंने कॉलेट को खोल लिया था और कॉलेट खोलने के बाद मैं यहाँ पे drawbar निकाल रहा हूँ। आप ये ध्यान रखिए, जब भी <clears throat> किसी भी spindle का drawbar निकलता है वो नॉर्मली वो नॉर्मली spindle के बैक साइड से ही निकलता है। तो नॉर्मली किसी spindle में हमें कॉलेट को खोलना ज़रूरी होता है, किसी spindle में कॉलेट हमारा drawbar के साथ ही निकल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आ, मैंने drawbar को इस हाउसिंग से निकाल लिया है। हाउसिंग के बाहर हमारे बेयरिंग है, बेयरिंग के बाहर हमारा मोटर है। तो ये इनबिल्ट मोटर है। यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ सबसे पहले कि वो चार स्क्रू कौन से थे जिसको लूज करना यहाँ पे जरूरी था इस drawbar को निकालने के लिए। तो ये drawbar ऐसी थी कि यहाँ पे जो उसका एक पार्ट था वो इन ग्रब स्क्रू से लॉक था, जो कि हम बाहर से भी खोल सकते थे इस तरीके से एलन की डाल के, बट वहाँ पे स्पेस का थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था, थोड़ा डस्ट था, तो मैंने वहाँ पे कुछ और पार्ट्स भी रिमूव किए थे ताकि मैं एलन की को आराम से लगा सकूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने drawbar को निकाल ली है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि पूरी drawbar, देखिए स्टार्टिंग में कॉलेट था, फिर यहाँ पे आपको डिस्क स्प्रिंग का पूरा एक बंडल दिख रहा होगा, उसके पीछे हमें एक रोटरी यूनियन जिसके थ्रू हमारा कूलेंट जाता है वो वहाँ पे पाइप आपको दिख रही होगी। <clears throat> तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कॉलेट की। तो कॉलेट सबसे फ्रंट साइड में लगा रहता है drawbar के। तो ये कॉलेट जो है इस तरीके से ओपन क्लोज होता है। ओपन क्लोज, ओपन का मतलब टूल हमारा डीक्लैम्प कंडीशन में रहेगा और क्लोज मतलब यहाँ पे टूल हमारा क्लैम्प कंडीशन में रहेगा। तो यहाँ पे आपको एक दो पिन होल दिख रहे होंगे और एक स्लॉट दिख रहा होगा जिनमें आप स्पेशल टूल डाल के इस कॉलेट को लूज कर सकते हैं। यहाँ पे एक सिक्स एम एम एलन की का भी इसके अंदर एक स्लॉट है जिससे कि हमारा जो जहाँ पे भी हम सेट करते हैं लूज या टाइट करके वहाँ पे लॉकिंग करने के लिए उसका यूज होता है। तो ये तो रहा कॉलेट। इसमें आ, दोस्तों यहाँ पे चार आपको जॉ दिख रहे होंगे कॉलेट के ऊपर। तो कॉलेट में मैं और भी चीजें बताता हूँ। यहाँ पे कॉलेट में आपको बाहर जो है कॉर्डरिंग दिख रही होंगी और कॉर्डरिंग के साथ बैकअप रिंग्स हैं। जो बैकअप रिंग्स हैं वो थोड़ा सा स्पेस फिल करती हैं जो भी बचा हुआ है कॉर्डरिंग का। तो कॉर्डरिंग मतलब कि चार एज, चार एज होते हैं कॉर्डिंग में, और जहाँ पे ये ओरिंग का एक डबल स्ट्रेंथ देती है। ओरिंग में आपको पता होगा कि एक ही पॉइंट एज होता है।
क्वार्टरिंग में चार एज होते हैं। तो ये जो ओरिंग रहती है, ये बेसिकली लगी रहती है कि जो भी कूलेंट रहता है फ्रंट साइड में हमारा जो spindle ऑपरेशन करता है, वहाँ पे थ्रू कूलेंट रहता है तो वहाँ पे जो कूलेंट है वो ड्रॉबार वाले एरिया में ना जाए, उसके लिए ये यहाँ पे लगे रहते हैं। तो अगर ड्रॉबार वाले एरिया में नॉर्मली क्या होता है कि हमारा ग्रीजिंग होती है तो वहाँ पे अगर कूलेंट जाएगा तो कहीं ना कहीं वो पूरे ड्रॉबार को ख़त्म कर देगा। यहाँ पे आप देख रहे होंगे ड्रॉबार बहुत ही रस्टी है, इसी का कारण यही है कि यहाँ पे लीकेज हुआ है। उसके बाद आपको ये दिख रहा होगा पूरा स्टैक जो है वो ड्रॉबार का दिख रहा है, उसके एडजस्टिंग दो यहाँ पे नट दिख रहे होंगे, आप उससे इस स्टैक की लेंथ को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जो टोटल लेंथ होता है ये स्टैक का डिस्क स्प्रिंग के, ये दिया रहता है नॉर्मली ड्राइंग में, और हम उसको उतना ही रखना चाहिए जब नई स्प्रिंग हम इसमें फिट करें, क्योंकि अगर ये ज़्यादा होगा तो वहाँ पे क्लैंपिंग फोर्स काफ़ी बढ़ सकता है और कम होने पे वो कम भी हो सकता है same number of disc spring में। यहाँ पे आपको दूसरा एक यहाँ पे पीस दिख रहा होगा जो कि इंटेंसिफाई यूनिट में होता है। यही जो पीस होता है वो ये ग्रब स्क्रू से लूज होता है जो आपको बाईं तरफ दिख रहे होंगे। ये खोलने ज़रूरी हैं बिफोर जब हम इसको रिमूव करते हैं वहाँ से spindle हाउसिंग से। पीछे आपको पिंस दिख रही होंगी जो कि डीक्लैम्प सिलेंडर यहाँ पे इस पूरे पोर्शन को पुश करता है। तो जब डीक्लैम्प सिलेंडर इसको पुश करता है तो पूरा जो ये यहाँ पे बॉल्स होती हैं नॉर्मली जो कि निकल चुकी हैं अभी, वो पूरा आगे की तरफ पोर्शन मूव करता है और जैसे ही डिक्लैम्प सिलेंडर पीछे आता है तो ये पीछे की तरफ मूव करता है। तो आपको ये पता होगा जब हमारा डिक्लैम्प सिलेंडर होता है तो डिक्लैम्प सिलेंडर टूल को डीक्लैम्प करने के लिए यूज होता है। जो क्लैंपिंग होती है वो स्प्रिंग जब अपने फोर्स से पीछे आती है तब होती है। तो नॉर्मली क्या होता है कि डिक्लैम्प सिलेंडर पूरे स्टैक को, ये डिस्क स्प्रिंग के पूरे स्टैक को दबाता है। दबाने के बाद ड्रॉबार थोड़ा आगे जाती है और आगे जाने के बाद कॉलेट इस तरीके से खुलता है। आपने देखा होगा जब ये ड्रॉबार आगे मूव करती है तो वहाँ पे बी टी फिफ्टी हो या कोई सा भी टेपर हो तो वहाँ पे ये कॉलेट को खुलता है और कॉलेट खुलने के बाद टूल अनक्लैम्प होता है। जैसे ही यहाँ पे पीछे सिलेंडर जाता है डिक्लैम्प सिलेंडर, वैसे ही पूरी जो हमारी जो डिस्क स्प्रिंग है वो उनकी ताकत से पूरा वो ड्रॉबार पीछे आता है और पीछे आते ही कॉलेट हमारा बी टी फिफ्टी जैसे नॉर्मली होता है तो वहाँ पे अपने आप ही उस टेपर में आके क्लोज हो जाता है। इस वाले ड्रॉबार में इंटेंसिफायर वाला ड्रॉबार है तो यहाँ पे बॉल्स हमारी लॉक हो जाती हैं और ये बॉल्स जो होती हैं वो स्ट्रेंथ को लगभग थ्री टू फोर टाइम्स कर देती हैं डिस्क स्प्रिंग के फोर्स से। मतलब कि अगर स्प्रिंग में नॉर्मली 6 किलो न्यूटन फोर्स होगा तो ये इंटेंसिफायर यूनिट जो होती है इसके फोर्स को लगभग तीन से चार गुना बढ़ा देती है। तो इस तरीके से ये फंक्शनिंग करती है। दोस्तों उसके पीछे आपको एक रॉड सी दिख रही होगी, ये एक हॉलो रॉड है। नॉर्मली इसका यूज जो होता है, एक तो होता है थ्रू कूलेंट को पास करना, इसमें हमारी रोटरी यूनियन लगती है, रोटरी यूनियन जाके यहाँ पे बैठ जाती है। तो वो रोटरी यूनियन के थ्रू पूरा इसमें, क्योंकि थ्रू होल होता है पूरा यहाँ पीछे से लेके आगे तक, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए इस तरीके से पूरा होल होता है जो कि नॉर्मली आपको पता ही होगा टूल्स में हमारे थ्रू कूलेंट यूज़ होता है, तो वो कूलेंट इसी के थ्रू जाता है। दूसरा यहाँ पे आपको एक डॉग दिख रहा होगा जो कि मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था आपको कि ये ये जो डॉग होता है वो क्योंकि हमारे डीक्लैम्प सिलेंडर के अंदर एक एलवीडीटी यूनिट होती है जो कि सेंस करती है कि जो ड्रॉबार है वो कितना मूवमेंट कर रही है। तो ये आ, काम करती है बेस्ड ऑन वोल्टेज डिफरेंस। तो ये ट्रांसड्यूसर होता है जो कि बताता है कि डीक्लैम्प, क्लैंपिंग और विदाउट टूल क्लैंप में कितना हमारा मूवमेंट मूवमेंट हो रहा है। तो फिर मिलेंगे दोस्तों एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। पढ़ेगा इंडिया तभी तो स्किल बनेगा इंडिया।